जो हमारा बाइस तिर्थ का असनान है वो पूरा हो गया है हेलो फ्रेंड्स वागत है आपके अपने चैनल एट उजे ट्रिप पे और आज हम लोग जा रहे हैं रामेश्वरम दर्सन करने के लिए तो सुबह सुबह उठने के बाद रूम में फेर्श्म होने के लिएक पार प्रेंस वाहिण हो जाने से फक्रामे चैनल चार धामें से एक धाम और 12 जोतिरलिंग में से एक जोतिरलिंग रामेश्वरम है और रामेश्वरम हो जगा है जहां पर से राम से तू पूल का निर्माड किया था और वहां से फिर लंका पर चढ़ाई किये थे तो काफी खुब सुरुम्धिर की बात कि जाया तो जो मंदिर में वो चार द्वार बनाए गया है यानि चार गोपुरम उन में से एक गोपुरम तो यहां पे सामने ही है ऐसे इसके अंदर से मंदी में प्रिवेस करने को मिलता है लेकिन सबसे पहले हम लोग जाएंगे तो हम लोग अभी जा रहे हैं सबसे पहले अग्नी तीर्थ हम सबसे जो में गेठ है वहाँ पर और वहाँ पर अश्णान करने के बाद फिर हम लोग इंटर करेंगे दर्शन करेंगे तो एक यह गेठ है जिसमें आप जा सकते हैं दर्शन करने के लिए ऐसे चार गेठ है यह बनाया गया है बहुत ज़्यादा भीड होता है तुमको लगता है कि लाइन लगा समंदर हुल दा मद हो बादा हो बादा सुर कितनी हां अबबापा और यह भी एक गेट है जो की ठीक अगनी तिर्थम के सामने है तो अभी हम लोग तो अगनी तिर्थम जा रहे हैं वहां असनान करेंगे और फिर वापस आएंगे फिर 20 तिर्थ की तरफ चलेंगे हैं हुआ है हुआ है है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है इसे तो नियुक्त से लिए पर है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इस वजह से यहां का जो समुन्दर है वो काफी सांत है और यहां पिलहर भी नहीं आती है तो चलिए फटाफट हम लोग भी अगनी तिर्थम में असनान करते हैं और फिर उसके बाद चलते हैं रामिसुरम जी के दर्सन करने कर दो कि असमान कर चलते हैं और यह वां भी दो झालओ हुना बाले turnaround कर फे दानी उसके दाले में अन्मछाि हैं आती हैं पुलिए और चंआ यह जbey?. कर दो कर दो तो आवि हम लोग का अगनी तीर्थम में असनान हो गया है और अब हम लोग वापथ जा रहे हैं मंदिर की तरफ और AirPods frater के अंदर हिए जो बाइस तीर्थ का कूंड है उसमें अच्नान करना रहता है तो चलिए अच्नान करते हैं पहले और उसके पिर जैसा भी होता है आगे आपको मैं बताओंगा कि कैसे असनान करना है क्या करना है और फिर कैसे दर्सन करना है तो फाइनली फ्रेंड्स जो हमारा 22-30 का सनान है वो पूरा हो गया है और 22-30 से जाने में काफी मज़ा आता है आप लाइन में से चलते जाते हैं और वहीं पर जो पंडी जी लोग हैं वहां पर आते हैं और कुंड से पानी निकाल के आपको उपर डालते हैं आप आगे बढ़ते जाते हैं इसे करते करते हैं आप 22 कुंड से होकर और फिर से किसी एक में गेट पे चले जाईएगा आपको साहिब नहीं पता होगा कि हम किस केट से घूसे थे और किस गेट पे चले गए क्योंकि यहां पे टोटल चार गेट हैं तो आप और हां कुन में जाने के लिए आपको टोकन कटाना पड़ता है वो है पचीस रुपे का येक आदमी जो है वो पचीस रुपे का है तो या दूसरी बात सबसे इंपोर्टेंट बात यह है कि आप असनान करके भींग जाएगा लेकिन भींगे हुए कप्डों में दर्सन नहीं करिएगा तो उसका क्या सॉलूसन है तो उसका सॉलूसन यह है कि आप अपने साथ रैप जो कपड़े है वो लेकर चलिए अगर आप मेल ह जब आपके बात पाने गिरे तो वो भींगे नहीं बस और उसको साथ साथ में लेके चलना है और जो लेड़े जो अगरा है वो तो मतलब कि उनका जो भी कप्ड़े है उनको वैसे ही रैप करके वो आप लेकर आप चलते रहिए मतलब कि 22 कूंड जहां लाश्ट कूंड होग करने के लिए और नहीं तो अगर कपड़े आप बाहर रख के और फिर इंट्री करते हैं 22 कूंड में जाने के लिए तो आप कूंड में नहाने के बाद फिर सोचेगा कि मैं कहां से इंट्री किया था और वापस वहां पर जाओं कैसे तो कुछ ऐसा सिच्वेशन है तो मैंने जो था कपड़े अपन भाहर ही रख दिया था लेकिन मैं सब याद करते जा रहा था कि हमको वापस किस घीट से आना है तो असनान करने के बाद फिर से मैं वापस आया और चेंजिंग रूम में नहीं गया और नॉर्मली इधर ही थोड़ा सा स्पेस टाइप का था मंदिर मे तो मैंने अपना चेंज कर लिया कपड़े और एक बैग भी था मेरे पास इधर से यह एक बैग लेके आया था भीगे कपड़े उसमें रख लिया प्लास्टिक में रैप करके और अब मैं जा रहा हूं फटा-फट मंदिर में दर्सन करने क्योंकि टाइम भी हो रहा है और ट प्लास्टिक में जा रहा है और टाइम भी हो रहा है प्लास्टिक माईए रहाए तो फैली हम लोग रामनात्षवामरी यानिकी रहे नात के दर्सन कर लिए हैं और दर्सन करके बाहर आगा है और उसके बाद फिर भूक भी लग गई है तो ही लोगो इधर बैठा दीये हैं पर यहां से खाना करने के बाद मैं सिधा चला जाओंगा रूम पर रूम पर थोड़ा बहुत रेक्ष करेंगे क्योंकि काफी चलना हो गया, पहले अगरी तिर्थम पर शुबह सुबह जाना, नहाना उसके बाद 22 तिर्थम पर जाना, रुहां पर असनान करना उसके बाद अं दोलर मंदिर में आज काफी लंबा लाइन लगा और काफी गोल-गोल भूमने के बाद फाइनली अभी यानि की टाइम कितने हो रहे हैं कि विद्ध बजे गेद्ध बजी दुए हैं और दर्सन करके बाहर निकल के आये हैं यानि की अप्रॉक्स कि हम लोग नौ नौ साड़ नौ बजे चले तो दर्सन करने के लिए और देड़ पजे दर्सन हुए काफी ऐसा है मतलब बहुत थकावटी सी हो रही है तो चलते हैं रूम में पहुंचते हैं होटल में अपने और थोड़ा देरा आराम करेंगे अराम अराम करने के बाद फिर धनुस्कोट योगरा जाना होगा तो जाएंगे और बात कर लेंगे कोई अगरसे तो चलिए देखते हैं जैसा भी होता है पहले यह लोग खाना होना खाले क्योंकि लोग को काफी भूख लग गई थी तो खाना होना खाने के बाद फिर यहां से उमीद है कि आपको ये ब्लोग पसंद आया होगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे इंट्रेस्टिंग ब्लोग आपको मिलते रहें